हेलो फेंज जब आप चड़ी पहन कर प्राइमरी स्कूल जाया करते थे तब आपने कभी ना कभी कागज का प्लेंट बना कर उसे क्लास में तो ज़रूर उड़ाया होगा आज हम बात करने वाल हैं उसी कागज के प्लेंट के कुछ फैक्ट्स और वर्ल्ड रेकोड के बारे में अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें बड़ी बात क्या है ये काम तो हम तब से करते आ रहे हैं जब हमने पैंट पहनना भी नहीं सिखा था तो मेरे प्यारे भाईयो मैं आपको ये बता दू के पैपर को फोल्ड करके उसमें से प्लेंट बनाना बहुत ही आसान बात है लेकिन उस plane को ज्यादा से ज्यादा देर तक हवा में रखना यानि की उड़ाए रखना और उस plane से ज्यादा से ज्यादा distance कवर करना ये बड़ा ही मुश्किल काम है दुनिया में ऐसी कई जगा है जहां ऐसे competition होते है जहां A4 size के paper से बने plane को ज्यादा देर तक हवा में उड़ाए रखना होता है या फिर उसे ज्यादा distance कवर करना होता है कई साल पहले जब Red Bull ने ऐसा competition और्गनेज किया था तब उसमें दुनिया भर के लगवग 46,000 से भी ज्यादा लोगों ने participate किया था इस competition में कई सारे challenges होते हैं सबसे पहला challenge था कि paper को ज्यादा से ज्यादा distance तक पहुचाना और इस challenge को बलगेरिया के vessel in Ivanov ने जीता था और उसने अपने plane को 53.22 मीटर दूर भेजा था अब दूसरा challenge था कि plane को ज्यादा से ज्यादा time तक हवा में उड़ाए रखना अब भी बताया कि paper को fold करके उससे plane बिनाना तो काफी आसान होता है लेकिन उसी plane से अगर आपको ऐसे competition जितने हैं तो आपको कई सारी muscle का सामना करना वड़ता है जैसे कि आपने भी कई बार notice कि होगा कि A4S का paper है जो कि Xerox के लिए use होता है उस paper को अगर आप atmosphere में ज्यादा दिर तक रखो तो वो moisture के कारण soft हो जाता है और moisture absorb करने के कारण उसका weight भी थोड़ा बर जाता है तो अगर उस paper का weight थोड़ा बर जाएगा तो उसको उड़ने में तकलिफ होगी तो इन सारी बातों का ध्यान रखते हुए हमें ये plane बनाना होता है तो अब हम बात करते हैं इस competition की history और उससे जुड़े कुछ world records के बारे में इस competition की सुरुवात 1967 में हुई थी और इस competition में एक बंदे ने अपने plane को 9.9 second तक हवा में उड़ाई रखा था जो की सबसे पहला world record था उसके बाद Ken Blackburn नाम के बंदे ने एक नया record बनाया जो की था 16.89 second उसके बाद 1998 में उसने अपना ही record तोड़ा और एक नया record बनाया जो की था 27.6 second मतलब की उस बंदे ने आधे मिनिट तक अपने plane को हवा में उड़ाई रखा जो की एक बहुत बड़ी बात है और इस record को तोड़ने की कोशिस कई लोगों ने की लेकिन 12 साल तक कोई इस record को छूभी नहीं सका फिर 2010 में जापान के एक ओरिगामी एक्सपर्ट ने एक नया record बनाया जो की था 29.2 second तो अब हम बात करते हैं plane से ज्यादा से ज्यादा distance कवर करने के बारे में तो 1985 में टोनी फ्लेंच नाम के बंदे के plane ने 58.82 मीटर चितना distance कवर किया था और इस record को 18 साल तक कोई नहीं तोड़ सका था फिर 2003 में नया record बना जो की था 63.21 मीटर उस वक्त लोगों का मानना था कि paper plane इससे ज्यादा distance कवर नहीं कर सकता ये इसकी maximum limit है लेकिन 9 साल बाद ये record तूट गया और 2012 में एक बंदे ने नया record बनाया जो की था 69.14 मीटर और ये record आज भी कायम है तो आप भी comment करके बताना कि आपका paper plane कितनी देर तक उड़ सकता है और कितना ज्यादा distance कवर कर सकता है